नमस्कार दोस्तों, अगर आपके घर में एलपीजी गैस कनेक्शन है, चाहे वो किसी भी कंपनी का है, इंडेन, एचपी, भारत गैस, किसी भी कंपनी का है, तो अब आपको ई kyc करना जरूरी है। क्योंकि दोस्तों अगर आप e kyc नहीं करते हैं तो 30 दिसंबर 2023 के बाद आपको गैस सिलेंडर मिलना बंद हो जाएगा और आपको जो सब्सिडी मिलती है वो भी नहीं मिलेगी। इसलिए आपको जरूर से e kyc को कंप्लीट कर लेना है, जिससे कि आपको अपना एलपीजी गैस सिलेंडर लेने में कोई भी परेशानी ना हो। दोस्तों आपके पास किसी भी कंपनी का एलपीजी गैस कनेक्शन है तो आप घर बैठे ही e kyc online अपने मोबाइल फोन से या फिर लैपटॉप से कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर की एजेंसी में जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। इस वीडियो में मैं आपको complete process step by step दिखाने वाला हूं कि कैसे आपको अपने एलपीजी गैस सिलेंडर के लिए e kyc को कंप्लीट करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में ही एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, जो कि इंडियन गैस कंपनी की ही एप्लीकेशन है। आप सिंपल प्ले स्टोर पे जाएंगे, वहां पे आप सर्च करेंगे इंडियन ऑयल, तो आपको इंडियन ऑयल एप्लीकेशन को यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे एक और एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। आप सिंपल प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे आधार फेस आरडी, आपको सिंपल इस एप्लीकेशन को यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों अब मैं चलिए आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे दिखाता हूँ कि कैसे आपको इस प्रोसेस को कंप्लीट करना है और ऑनलाइन घर बैठे ही आपको अपने इंडियन गैस कंपनी में e kyc को कंप्लीट कैसे करना है। चलिए चलते हैं हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे।
अब आपको इंडियन ऑयल वन एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो भी परमिशंस आपसे मांगी जाएंगी उन्हें आपको अलो कर देना है। तो आपके सामने इस तरीके का होम पेज आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी। अगर आपको न्यू कनेक्शन लेना है, कस्टमर सपोर्ट की सर्विस देखने को मिल जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी kyc को कंप्लीट करना है। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, लॉगिन करने के लिए ऊपर आपको क्यूआर कोड स्कैनर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, लॉगिन एंड साइन अप का। दोस्तों चलिए मैं यहाँ पे आपको साइन अप प्रोसेस भी दिखा देता हूँ कि आप एप्लीकेशन में कैसे साइन अप कर सकते हैं। हम साइन अप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने register to Indian Oil account का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद ईमेल आईडी एंटर करेंगे, उसके बाद आप अपना नेम एंटर करेंगे, पहले फर्स्ट नेम, उसके बाद लास्ट नेम एंड उसके बाद कंसेंट दे देंगे नीचे इस बॉक्स को टिक करके एंड उसके बाद रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और enter new password and confirm password में आपको एक अपना स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड एंटर कर देना है एंड उसके बाद आप ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएटेड हो जाएगा। दोस्तों अब यहाँ पे अकाउंट क्रिएट हो चुका है। लॉगिन करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है एंड उसके बाद नीचे आपको पासवर्ड एंटर कर देना है, जो भी आपने अपना पासवर्ड सेट किया होगा एंड उसके बाद आप लॉगिन now के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप सक्सेसफुली यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। आपको यहाँ पे ऊपर नेम आपका देखने को मिल जाएगा एंड दोस्तों यहाँ पे आपको first time link my LPG ID का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पे अपनी एलपीजी आईडी को यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। उसके लिए आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको अपनी 16 डिजिट की एलपीजी आईडी एंटर करनी है एंड उसके बाद नीचे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। आपका नेम, आपका relationship ID, mobile number, distribution name. अगर ये डिटेल्स सही हैं तो यहाँ पे आपको नीचे येस it's correct के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आप एंटर करेंगे और डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपकी एलपीजी आईडी सक्सेसफुली यहाँ पे लिंक हो जाएगी, यानी कि कंफर्म हो जाएगी। एंड उसके बाद नीचे आपको री लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आप होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको फिर से लॉगिन करना है, उसके लिए आप ऊपर क्यूआर कोड स्कैनर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो नीचे आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। एंड लॉगिन पेज पे फिर से आपको अपना mobile number and password enter करना है और लॉगिन now के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और अब आपकी एलपीजी आईडी जो है वो सक्सेसफुली लिंक हो गई होगी। दोस्तों यहाँ पे आपको ऊपर नेम देखने को मिल जाएगा। अगर आप अपनी डिटेल्स चेक करना चाहते हैं तो वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आप कैसे अपनी kyc को कंप्लीट कर सकते हैं उसके लिए आप यहाँ पे ऊपर थ्री लाइन्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा एलपीजी का। आप एलपीजी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, domestic connection and commercial connection. तो दोस्तों जैसा कि हम अपने घर में जो गैस सिलेंडर यूज़ करते हैं वो हमारा डोमेस्टिक कनेक्शन में आता है। तो आपको यहाँ पे जो फर्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है इसमें आपको अप्लाई व्यू कनेक्शन का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको ट्रैक सर्विसेज में कुछ सर्विसेज देखने को मिलेंगी एंड उसी के साथ सर्विसेज रिक्वेस्ट में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आधार kyc का। अब जैसा कि आपको अपनी kyc को कंप्लीट करना है उसके लिए आप आधार kyc के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे दोस्तों आपको कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके एंड उसके बाद नीचे आपको फेस स्कैन का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों आप फेस स्कैन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो कैमरा है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और आपका फेस डिटेक्ट करना शुरू कर देगा। दोस्तों अगर आपने आधार फेस आरडी एप्लीकेशन को अभी इंस्टॉल नहीं किया है तो आप यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे प्ले स्टोर पे और यहाँ पे आपको आधार फेस आरडी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों जैसे ही यहाँ पे इंस्टॉल हो जाती है तो आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे ओपन का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। जैसे यहाँ पे अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिलता है तो इसका मतलब कि आपके फ़ोन में Aadhaar face RD application install हो चुकी है। अब आपको कुछ नहीं करना है, जैसे ही आप फेस स्कैन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका फेस डिटेक्ट होना यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको सही तरीके से अपना फेस यहाँ पे डिटेक्ट करवाना है, आपको यहाँ पे अपने फेस को मूव करना है लेफ्ट एंड राइट साइड, तो आपका फेस सक्सेसफुली यहाँ पे डिटेक्ट हो जाएगा और आपकी इमेज यहाँ पे कैप्चर्ड हो जाएगी। जैसे ही आपकी इमेज सक्सेसफुली कैप्चर्ड हो जाती है उसके बाद यहाँ पे कुछ सेकंड्स ये लोडिंग लेगा और यहाँ पे सक्सेसफुली आपकी डिटेल्स जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। आपका नेम, एड्रेस, आपकी कंज्यूमर डिटेल्स सारी देखने को मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पे जो आपका एड्रेस है वही आप अपडेटेड रहने देना चाहते हैं तो आप अपडेट एड्रेस के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपकी kyc रिक्वेस्ट यहाँ पे सबमिट हो जाएगी। आपको यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
एंड दोस्तों उसके बाद आपको नीचे गो टू होम पेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको चेक करना है कि क्या आपकी KYC complete हो चुकी है या फिर नहीं हुई है। दोस्तों उसके लिए अब आपको थ्री लाइन्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा my profile का, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिल जाती है। यहाँ आपको इंडियन डिटेल्स में नीचे देखने को मिलेगा KYC स्टेटस। तो जैसे कि दोस्तों अभी हमने अपनी KYC को कंप्लीट किया है तो आप यहाँ पे ट्रैक री KYC स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको देखने को मिल जाएगा कि आपने किस डेट को यहाँ KYC रिक्वेस्ट सबमिट की है एंड यहाँ पे उसका जो स्टेटस है वो इन प्रोग्रेस है। दोस्तों जैसे ही यहाँ पे आपकी KYC कंप्लीटेड हो जाती है तो यहाँ से री KYC का ऑप्शन जो है वो हट जाएगा। तो दोस्तों अब आपको एक दो दिन का वेट करना है और आपकी KYC यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो जाएगी।
दोस्तों इस तरीके से जो है आप घर बैठे ही ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से अपने इंडियन गैस कंपनी में अपनी e kyc को कंप्लीट कर सकते हैं, जिससे कि आपकी यहाँ पे जो सब्सिडी है वो भी आपको मिलना शुरू हो जाएगी अगर आपकी e kyc को कंप्लीट कर लेते हैं। दोस्तों I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपके पास एचपी या फिर भारत गैस सिलेंडर है तो ऐसे में आप अपनी e kyc घर बैठे ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं, इसके ऊपर अगर आप डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसके ऊपर भी जल्द ही हम ये वीडियो बना दें। दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.